तो नवधा भक्ति के अंतर्गत भगवान ने नौ प्रकार की भक्ति बताई है। प्रथम भगति संतन कर संगा, जो भगवान ने कहा है संतों का सत्संग करें। दूसरी रतिमम कथा प्रसंगा, मेरे कथा प्रसंगों में रुचि। तीसरी के बारे में भगवान कहते हैं कि गुरुपद पंकज सेवा, तीसरी भक्ति अमान। तीसरी भक्ति का संबंध मानते हैं भगवान। वो भी कैसी भक्ति? बिना किसी अहंकार के। आज हम जिस चीज़ की चर्चा कर रहे हैं वो कह रहे हैं चौथी भक्ति मम गुणगन करही कपट तजी ज्ञान। भगवान केवल भक्ति का संबंध मानते हैं, न जाति का, बड़ाई का, धर्म का, धन का, गुण का, कुटुंबी जन होने का। भगवान कहते हैं भक्ति का संबंध ही सबसे बड़ा महत्वपूर्ण संबंध है। गुरु और शिष्य के बीच में हो चाहे भक्त भगवान के बीच में हो, संबंध एक ही रहेगा। गुरुपद पंकज सेवा, तीसरी भक्ति अमान, चौथी भक्ति मम गुणगण, मेरे गुण का गान कर, करई कपट तज ज्ञान। यह एक दोहा है। इस दोहे के माध्यम से तीसरी चौथी भक्ति की व्याख्या आ गई। कपट छोड़कर मेरे गुण समूहों का गान करें। कपट छोड़कर, ये बहुत महत्वपूर्ण है। निष्कपट भाव से मेरे गुण समूह का गान। सदा हरि का कीर्तन करें। चैतन्य महाप्रभु ने जो एक वाक्य कहा, हर शिष्य के लिए, किसी भी गुरु के किसी भी शिष्य के लिए एक मानने योग्य है। तृणादपि सुनीचेन तरोरिव सहिष्णुना अमानिना मानिदेन कीर्तनीयो सदा हरि। इसमें अमानिना मानिदेन की हम व्याख्या कर चुके हैं कि अमान भक्ति रखनी चाहिए। और कैसा होना चाहिए? कीर्तनीय सदा हरि, अपना सदा हरि का कीर्तन करते हुए अपना जीवन इस तरह से लगा दें कि भगवान के ही चरणों में, भगवान के ही लीला में, भगवान के गुणों का गान करने में। गुरु क्या है? भगवान का दूत है, भगवान का डायरेक्ट अपॉइंटमेंट है। और गुरु के गुणों का, प्रभु के गुणों का गान करना एक ही बात है। और उसमें सबसे बड़ी बात जो है वो ये कि हम कभी भी उसमें प्रमाद न करें। जहाँ मौका लगे हम बोलें और अपनी लाइक्स और डिसलाइक्स छोड़ करके बोलें। जो हमारी पसंद है, नापसंदगी है, उसको जिस दिन हम छोड़ देते हैं उस दिन हमारे अंदर से निष्कपट भाव आ जाता है। कपट छोड़कर बिना किसी अहम भाव के, जो कपट छोड़ने की बात कही गई वो क्या कही गई? हमारे मन में किसी प्रकार की कामना भी ना हो, हम किसी प्रकार की कपट की भावना से, अब कपट क्या होता है कि आज की चाटुकारी भक्ति, चाटुकारिता की दृष्टि से अगर किसी को कहा जाए कुछ तो वो फिर भक्ति नहीं है, वो तो फिर एक प्रकार से झूठी तारीफ है और उससे नुकसान दोनों का होता है। हमने ये किया, हमने इतना दिया, ये मन में से निकाल करके जब आप बात करेंगे तो ये निष्कपट भक्ति कहलाएगी। तो भगवान का कीर्तन कपट छोड़कर, ये एक जो मूल मर्म है आज की भक्ति का, इसको समझ लें। परीक्षित का और शुकदेव का संवाद सुनना चाहूँगा। उसमें एक प्रसंग आता है, कलौ दोषे निधे राजन।
कलयुग में बहुत सारे दोष हो सकते हैं राजा। अस्ति ही एक महागुण, परंतु एक एक सबसे बड़ा गुण होता है कीर्तना देव कृष्णस्य युक्त संगा परम गति। कलयुग में हजारों दोष संभव हैं, तो एक महान गुण क्या है? भगवान के संकीर्तन से व्यक्ति मोक्ष को प्राप्त होकर परम गति प्राप्त कर लेता है। पर निष्कपट भाव से होना चाहिए। ये ऐसा नहीं होना चाहिए कि जैसे आज की भक्ति होती है। आज की भक्ति कैसी होती है मैं कुछ क्षणों में बताऊंगा कि आज की भक्ति की व्याख्या क्या है, और समय समय पे बताता रहता हूँ। आज भी कुछ विस्तार से व्याख्या करूँगा। परम पूज्य गुरुदेव ने भी कीर्तन परंपरा आरंभ की और उन्होंने ढेर सारे गीतों का क्रम, ढेर सारे प्रज्ञा गीतों का क्रम, वंदनीय माता जी के भी स्वरों में बहुत सारे गीतों का क्रम, प्रज्ञा पुराण के माध्यम से कीर्तन का क्रम ये चालू किया। चार प्रकार की कीर्तन परंपराएं हैं। एक है हनुमदीय, एक है शांभवीय, एक है नारदीय, एक है व्यासकीय। हनुमदीय क्या होती है? हनुमान जी को आपने फोटो में देखा होगा, खड़ताल लेके गाना गाते हैं, और खड़ताल लेके जब गीत गाते हैं तो उसमें क्या है कि फिर लाइन का वो लंबी हो गई, छोटी हो गई, कोई दिक्कत नहीं, भक्ति भाव अंदर से निकलना चाहिए। हनुमदीय कीर्तन। शांभवी कीर्तन क्या होता है? सुरताल के साथ, संगीत के साथ। आप जानते हैं शंभु यानी भगवान शंकर, और भगवान शंकर के भाव से, भगवान शंकर जिस पद्धति की बात कह रहे हैं, सुरताल संगीत के साथ नृत्य कला के जन्मदाता हैं, संगीत कला के जन्मदाता हैं, और अपने तांडव नृत्य से वो एक प्रेरणा देते हैं सबको। तो ये शांभवी है। तीसरी है नारदीय। नारदीय परंपरा कौन सी होती है? नारदीय परंपरा वो होती है जिसमें कि आप आज इस्कॉन के लोगों को देखते हैं, हरे रामा हरे कृष्णा हरे रामा हरे कृष्णा। ये नारदीय परंपरा है। वीणा ली साथ में, या तानपुरा लिया हाथ में, एक ढपली ली हाथ में, एक खड़ंजी ली हाथ में, और उसके साथ साथ आप कीर्तन करते हुए चल रहे हैं। चौथी है व्यास की, व्यास की दी हुई। व्यास की कौन सी होती है? जिसमें कि आप व्याख्या करते हुए चलते हैं, एक लाइन रोकी, फिर थोड़ी देर आपने कीर्तन किया, फिर आपने दो तीन लाइन की व्याख्या, चार पांच लाइन की व्याख्या की। परम पूज्य गुरुदेव पंडित श्री शर्मा आचार्य जी ने इस परंपरा के माध्यम से प्रज्ञा गीत को बहुत लोकप्रिय बनाया, बीच बीच में व्याख्या करते हुए चले। वारकरी संप्रदाय जो है, जो महाराष्ट्र कोंकण में है, बड़ा प्रचलित है इस मामले में। वो एक लाइन की व्याख्या करते हैं, फिर जोर से एक ढपली बजती है, खंजड़ी बजती है, उसके बाद फिर व्याख्या चालू हो जाती है। पंढरपुर में तुकाराम और एकनाथ जी, ज्ञानेश्वर, तुकड़ो जी, इन सब ने इस परंपरा को जन्म दिया महाराष्ट्र में। वारकरी संप्रदाय बड़ा प्रसिद्ध माना जाता है और इनकी पालकी निकलती है, ज्ञानेश्वर जी की पालकी निकलती है अलिंदी से। तो कई स्थानों से निकलती हैं पालकियाँ, और पालकियाँ सब एक साथ मिलकर के पंढरपुर में समाप्त होती हैं। वारकरी संप्रदाय इसमें सब प्रमुख होता है और इसमें व्याख्या होती है भगवान के, भगवान के गुणों की। स्थान स्थान पर संकीर्तन की परंपरा को जन जन्म मिला है, परंतु वस्तुतः वारकरी संप्रदाय आज भी जिंदा है। चारों पद्धति मिलकर प्रज्ञा पुराण में युग संगीत के रूप में, भक्ति संगीत के रूप में, क्रांतिकारी चिंतन के रूप में लोकप्रिय हुई और आज सारे भारत में, सारे विश्व में, भारत के बाहर विदेश में, हमारी करीब करीब सत्तर देशों से ज़्यादा में में शाखाएं हैं, वहाँ भी सब जगह हमारा युग संगीत जहाँ जाता है वहाँ लोगों को प्रेरणा देता है। क्यों? इन सब का सम्मिश्रण है, नारदीय, हनुमदीय, व्यास की है और शाम्भवी, इन सब का। आज की भक्ति कैसी है जिसकी हम बात कर रहा था आपसे? आज की भक्ति फिल्मी भक्ति है, मांग हो रही है तो फिल्म के गाने बज रहे हैं, माता का जागरण चल रहा था, परंतु आज की भक्ति में क्या कहा जाता है, वो शीतल पेय पी करके और रात के रात भर जागते हैं और न जाने क्या क्या करते हैं। ये कपट वाली भक्ति है। भगवान कहते हैं कपट तजी गान, कपट छोड़ करके गान करें। ये जो आज के रात्रि जागरण है, रथ जागा है, इन सब में भक्ति भाव क्यों नहीं दिखाई पड़ता? भक्ति का दिखावा है, फैशन है। आज की भक्ति फैशन वाली भक्ति बन गई है। न सुनने वाले सुपात्र हैं, न सुनाने वाले, मात्र मनोरंजन। फिल्मी राग पे न जाने क्या क्या देर देर तक चल रहा है, कहीं देवी का दरबार चल रहा है, कहीं कोई चल रहे हैं, और चूंकि वो राग लोगों के दिमाग में रटे हुए हैं इसलिए बार बार वही राग आते हैं। परम पूज्य गुरुदेव ने कहा लोक रंजन से लोक मंगल हमारी परंपरा है। निर्मल मन बनाने के लिए, हम लोक कल्याण के लिए हम वास्तव में इस संकीर्तन विद्या को जन्म दे रहे हैं। तो गुरुदेव ने ढेर सारे, न जाने कितने ऑडियो कैसेट्स, 300-400 ज़्यादा ऑडियो कैसेट्स संगीत के, ऐसे गीतों को जन्म दिया गुरुदेव ने। लोक कल्याण के लिए, जनमानस को मार्गदर्शन देने के लिए, राष्ट्रभक्ति की दिशा में आगे बढ़ाने के लिए, समाज निर्माण के लिए एक चौपाई आती है जो सब जानते हैं, आप भी सब जानते हैं। निर्मल मन सो मोहि अति भावा, मोहि छल छिद्र कपट दुरावन भावा। मुझे छल छिद्र छल कपट दुराव नहीं चाहिए, मुझे निर्मल मन चाहिए। भगवान को निर्मल मन चाहिए। कैसा चाहिए? जैसे शबरी का है, जैसे केवट का है, जैसे निषाद राज का है, जैसा वनवासियों का है, जैसे गिरिवासियों का है, जैसे कंदरावासियों का है, ऐसा प्रेम चाहिए। कपट जहाँ होता है वहाँ गड़बड़ हो जाती है। उसी प्रसंग में यदि आप देखें तो कपट के साथ साथ प्रेम प्रदर्शन करती हुई शूर्पणखा मेकअप वेकअप करके आ गई, लक्ष्मण के पास अपना प्रेम प्रदर्शित करने लगी, अपने सर्वनाश के लिए उसके पास आई और नाक कटवा के गई। क्यों? कपट वाला प्रेम था। हमारा भगवान के साथ प्रेम कैसा हो? बिना कपट का। अगर हम कपट के साथ प्रेम करेंगे तो फिर हमारा भी वही हाल होगा जो नाम बार बार नहीं लेना चाहता मैं। कुबड़ी, ऐसा कहा जाता है कि कुब्जा नाम की एक सुंदरी थी, जो सुंदर तो थी परंतु कुबड़ी थी। जैसे ही भगवान कृष्ण का स्पर्श लगा वो परम सौंदर्यवती हो गई। और एक भगवान राम की चर्चा की मैंने जहाँ शूर्पणखा का प्रसंग आया, एक भगवान कृष्ण की चर्चा की मैंने जहाँ कुब्जा का प्रसंग आया। ये बिना कपट और कपट के भक्ति में क्या अंतर होता है ये आप समझ सकते हैं। कपट लेकर भक्ति करेंगे तो प्रतिफल नहीं मिलेगा। भगवान पारस हैं, हम अनगढ़ लोहा हैं, हम दोनों के बीच में पर्दा क्यों? हमने कपड़े से ढक रखा है अपने को। लोखंड जैसे ही पारस को स्पर्श करेगा वैसे सोना बन जाएगा। कपट रूपी कपड़ा हटा दें और हम स्पर्श करें पारस को तो सोना बन सकते हैं। गीता में भगवान कृष्ण अपि चेत्सु दुराचारो भजते माम अनन्य भाक। अपि चेत्सु दुराचारो, पापी से भी पापी, अतिशय दुराचारी, अनन्य भाव से यदि मेरी भक्ति करता है, साधुरेव समन्तव्य सम्यक व्यवस्थितो हितः।
वह साधु ही मानने योग्य है। क्यों? उसने भली भांति निश्चय कर लिया है कि भगवान के भजन से बढ़कर अब कुछ भी नहीं है। जब उसने मान लिया कि भगवान से बढ़कर कुछ भी नहीं है, तो फिर अब वो सुनिश्चित रूप से अब मेरा भक्त बन गया है। और भगवान कहते हैं नमे भक्त प्रणश्यति, मेरा भक्त नष्ट नहीं होता, वह शीघ्र ही धर्मात्मा हो जाता है, सदा रहने वाली परम शांति को प्राप्त हो जाता है। ऐसा भक्त के जब कभी नष्ट नहीं होता तो हम क्यों न ऐसे भक्त बने। जब भगवान दुराचारी से दुराचारी व्यक्ति को भी अपने साथ अपनी ज्ञान की नौका में बिठा के पार कराने को तैयार हैं, हम क्यों नहीं कर सकते। नारद भगवान चर्चा प्रसंग एक आता है, अरण्य कांड का अंतिम प्रकरण है, नवधा भक्ति के बाद। नारद जी देखते हैं भगवान को कि भगवान वहाँ पर घूम रहे हैं और बड़े विरह की वेदना में हैं। तो नारद वहाँ से ऊपर से आते हैं और आखिर भगवान से कहते हैं, अति प्रसन्न रघुनाथ ही जानी, पुनि नारद बोले मृदुवाणी, राम जबहि प्रेरेउ निज माया, मोहि मोहि सुनय रघुराया। हे राम जी, हे रघुनाथ, सुनिए, जब आपने अपनी माया को प्रेरित कर मुझे मोहित किया था, फिर आगे बोलते हैं, तब विवाह में चाहूँ कीना, प्रभु के ही कारण करूँ न दीना। तो हे प्रभु, आपने मुझे किस कारण विवाह नहीं करने दिया? जब मेरा मन आया किसी सुंदरी के ऊपर, पहली बार तो मेरा मन आया किसी भी करने का, तो आपने क्यों नहीं करने दिया? और आप स्वयं आ गए वहाँ विष्णु रूप धारण करके, मुझे क्यों नहीं करने दिया? तो उन्होंने कहा, सुनो मुनि तो ही कहूँ सह भरोसा, मैं इसलिए कह रहा हूँ, भजई ते मोहि तजी सकल भरोसा। जो समस्त आशा भरोसा छोड़कर केवल मुझको ही भजते हैं, मैं उन्हीं को कहता हूँ और मैं उनकी हमेशा सदा रक्षा करता हूँ। करो सदा तिनकी रखवारी, जिमी बालक राखई महतारी। मैं सदा उनकी वैसी रखवाली करता हूँ जैसे माता बालक की रक्षा करती है। गह शिशु बच अनल अहिधाई, तह राखई जननी अरगाई। छोटा बच्चा छोटी सी कोई चमकदार चीज़ देख लेता है तो उसको सांप मानकर भागता है। आग को भी चमकदार को मांगता है कि वो आग को पकड़ सकता है, तो वह माता उसे अपने हाथों से अलग करके बचा लेती है। मैं माँ की भूमिका निभाता हूँ। प्रौढ़ भय तई सुत पर माता, प्रीति करई नहीं पाछली खाता। मोरे प्रौढ़ तनय सम ज्ञानी, बालक सुत मम समदास अमानी। सयाना हो जाने पर उस पुत्र पर माता प्रेम तो करती है, परंतु पिछली बात नहीं रहती, अर्थात मातृ परायण शिशु की तरह फिर उसको बचाने की चिंता नहीं करती। वो जानती है बच्चा बड़ा हो गया है, अब माता में निर्भर न रहकर अपनी रक्षा आप करने लगता है। ज्ञानी मेरे प्रौढ़ पुत्र के समान है और तुम्हारे जैसा अपने बल का मान न करने वाला सेवक मेरे शिशु पुत्र के समान है। तो मैं कौन हूँ? माँ। तुम कौन हो? मेरे शिशु पुत्र। मैंने उसी तरह से तुम्हारी रक्षा की है। जन ही मोर बल निज बल ताही, दुह कहूँ काम क्रोध रिपु आही, यह विचार पंडित मोहि भजही, पायो ज्ञान भगत नहीं तजही। मेरे सेवक को केवल मेरा ही बल रहता है और ज्ञानी को अपना बल होता है। जिस दिन ज्ञानी ये सोचता है कि मेरा अपना कोई बल नहीं है, तब काम क्रोध रूपी शत्रु तो भक्त के लिए भी हैं और बल बलवान के लिए भी हैं। भक्त के शत्रुओं को मारने की जिम्मेदारी मुझ पर रहती है क्योंकि मेरे परायण होता है। आज का सबसे बड़ा कारण क्या है? ज्ञान का अहंकार, ज्ञान का अपच हो गया लोगों को। ढेर सारे लोगों में आज ज्ञान आ गया, इतना सारा ज्ञान आ गया है, ज्ञान का एक, एक विस्फोट हुआ है इंटरनेट के रूप में। ढेर सारे लोग ऐसा कहते हैं कि सर हम प्रवचन दे सकते हैं, आप क्या प्रवचन दे सकते हैं, हम प्रवचन दे सकते हैं। चार सौ पाँच सौ लोग प्रवचन देते हैं टीवी पे, आप देख लीजिए। पर जब तक भक्ति भाव नहीं होगा, संकीर्तन में संवेदना, प्रज्ञा और ज्ञान, इन सब का सम्मिश्रण है। जैसे ही संवेदना मिश्रित ज्ञान होता है तब वो प्रज्ञा बनती है, ऋतंभरा प्रज्ञा बनती है। मैं उदाहरण देना चाहता हूँ चैतन्य महाप्रभु की क्रांति। उन्होंने संवेदना के माध्यम से ज्ञान की क्रांति की। बंगाल को कीकट प्रदेश कहा जाता था, तीर्थों का फल बंगाल जाने से नष्ट हो जाता था, ऐसा कहा जाता था। आज से साढ़े तीन सौ साल पुरानी बात बता रहा हूँ। आज तो बंगाल जाएंगे तो आपको फल मिलेगा, पर साढ़े तीन सौ साल पहले ये स्थिति थी कि वहाँ कोई जाता था तो कहते थे कीकट प्रदेश है, यहाँ तुम्हारे सारे किए हुए पुण्य सारे नष्ट हो जाएंगे। महाप्रभु के कीर्तन की, महाप्रभु ने एक प्रकार से कीर्तन की क्रांति की। श्री कृष्ण के दूत बनकर आए, अंशावतार हैं उनके। इसी के बाद वहाँ पर ढेरों लोग जन्मे, ढेरों महापुरुष जन्मे। आपको मालूम है कि रामकृष्ण परमहंस, श्री विवेकानंद, रास बिहारी बोस, सुभाष चंद्र बोस, जगदीश चंद्र बसु, इतने सारे जो महापुरुष हैं, इनके अलावा न जाने कितने बंगाल में क्यों जन्मे, क्योंकि वहाँ चैतन्य महाप्रभु ने क्रांति की। पापी से पापी व्यक्ति भी भावों के समुद्र से उबर जाता है। भूमि के प्रसुप्त बीजों को संकीर्तन से, नाम जप से सुसंस्कृत बनाना संभव है। आज उसकी छोटी सी परंपरा चैतन्य महाप्रभु बाउल जो होते हैं वो तानपुरा लेके चलते हैं, उनकी चिन्ह परंपरा के रूप में मौजूद है। परम पूज्य गुरुदेव ने अखंड जप, शक्ति साधना आदि करा करके स्थान स्थान पर वहाँ की भूमि के संस्कारों को जगाया। यानी ये कीकट प्रदेश को जैसे जगाया हमारे चैतन्य महाप्रभु ने, उसी तरह परम पूज्य गुरुदेव ने जगाया। पूज्यवर परम पूज्य गुरुदेव एक प्रकार से शक्ति संचार के प्रतीक के रूप में सारे देश में निमित्त बने और उसी के माध्यम से क्रांति हुई। अगर आप देखें तो महाराष्ट्र में जो भक्ति संचार हुआ तुकाराम जी तुकड़ो जी के कारण हुआ। और शिवाजी महाराज का एक प्रसंग है कि शिवाजी महाराज, आप जानते हैं, मालूम नहीं, जानते नहीं, समर्थ गुरु रामदास के शिष्य बनने से पहले वो तुकाराम के शिष्य बनना चाहते थे। एक घटना है, बड़ी महत्वपूर्ण घटना। तुकाराम के पास गए, बोले मैं आपका शिष्य बनना चाहता हूँ। बोले तेरा शिष्य, तेरा गुरु कोई और है, तू चिंता मत कर, तू संगीत संकीर्तन में बैठ। संकीर्तन में बैठा दिया। अब उस संकीर्तन में पता चल गया यवनों को कि शिवाजी महाराज बैठे हैं, चारों तरफ से लोगों ने घेर लिया। यवन सैनिक चारों तरफ से घेरे हुए हैं, नीचे बीच में भक्त हैं, सामने शिवाजी महाराज बैठे हैं, उनके सेना के लोग बैठे हैं, अंगरक्षक बैठे हैं, और तुकाराम जी का कीर्तन चल रहा है। तुकाराम जी का कीर्तन चलता रहा। आ, उनके जो ताना जी थे, जो उनके प्रधान सेनापति थे, कान में आके बोले उन्होंने कि शिवाजी महाराज से कि आप चारों तरफ से घिर चुके हैं यवनों से, आप कैसे बचेंगे? अरे बोले लौकिक बातें मत करो, अभी तो अलौकिक आनंद मिल रहा है, इसको सुनने दो, ये तुकाराम जी का संकीर्तन चल रहा है, इसको सुनने दो।
न जाने क्या हुआ, संकीर्तन समाप्त हुआ और एक व्यक्ति घोड़े पे तेजी से भागा एक तरफ। लोगों ने समझा कि शिवाजी भागे, सारे के सारे यवन उधर उधर चले गए, झुक गए तो का नाम के चरण कमलों में शिवाजी राव। उन्होंने कहा बताइए मेरा गुरु कौन है? बोले समर्थ गुरु रामदास, उनके पास जाओ, रायगढ़ जिले में है, टाकली गांव में जन्मे हैं, वहीं रहते हैं, भवानी तलवार वही तुमको देंगे। मीरा एक क्रांतिकारी महिला थी। मीरा जैसी क्रांतिकारी महिला जो कि राज परिवार में जन्मी थी, सहजोबाई सखुबाई का भी जिक्र आता है उस ज़माने में। सहजोबाई सखुबाई सामान्य परिवारों से थी, पर एक राज परिवार में जन्मी महिला ने राज परिवार के लोगों को और सबको, जन सामान्य को किस तरह से गालियाँ दी, किस तरह से एक प्रकार से गलत मार्ग से चलने से रोका। राजघराने की मीरा की कीर्तन भक्ति अपने आप में बड़ी महत्वपूर्ण भक्ति है। भक्ति दो प्रकार से प्रभाव देती है, एस्टेसी और एंटेसी। एस्टेसी वो जिसमें कि बाहर से कीर्तन का प्रभाव चल रहा है और अंदर से जागरण हो रहा है। एंटेसी वो जब अंदर से प्रवाह उमड़े भक्ति का, और ऐसा उमड़े कि दिखाई भी न पड़े। कैसी? जैसे गया की फल्गु नदी। रामकृष्ण परमहंस कहते थे कि गया जाते हैं तो फल्गु नदी में तर्पण करते हैं, पर वहाँ नदी है क्या? नहीं, वहाँ रेत है। रेत को जब वहाँ के पंडित लोग निकालते हैं तो उसमें फल्गु नदी का पानी निकलता है, उसमें श्राद्ध तर्पण कराते हैं। अंदर के भावों का जब समुद्र उमड़ कर आता है तो सारे कपटों को धोकर रख देता है। यदि ईश्वरी भाव से कपट नहीं रहेगा तो निश्चित रूप से मान के चलिए कि आपके अंदर का भक्त जागृत हो जाएगा। कीर्तन करते करते कुंभक लग जाता है कभी कभी। श्री रामकृष्ण कहते थे कि यही बढ़ते बढ़ते भाव समाधि में बदल जाता है, और ये समाधि योग से भी बड़ी है, भाव समाधि। कबीरदास जी कहते हैं, जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नाही, सब अंधियारा मिट गया जब दीपक देखा माही। जैसे ही दीपक देखा अंदर, सब अंधारा अंधेरा मिट गया। क्यों? हरि और मैं एक हो गए। आप भी हरि और मैं को एक कर दीजिए, मैं बीच में मत आने दीजिए। यह केवल एक ही चीज़ में संभव है, भक्ति में, कीर्तन में। एक कबीरदास जी की ही बात है, मन मगन भया सो क्यों डोले, हीरा पाया गांठ गठियाया, बार बार फिर क्यों खोले। जब मन मन जब मगन हो गया तो फिर क्यों बोले, बोलने की जरूरत नहीं है। मुस्कुरा कर, प्रसन्न रहकर, भक्ति का प्रदर्शन करके आप बता सकते हैं कि आप प्रसन्न हैं अंदर से। चैतन्य महाप्रभु के दो शिष्य थे, बड़े हरिदास, छोटे हरिदास, यवन थे। और बड़ा महत्वपूर्ण प्रसंग था कि यवनों ने आकर के उनको घेर लिया और बड़े हरिदास को मार दिया। अब मार करके नदी में फेंक दिया। मारा हुआ हरिदास जीवित कैसे हो उठता है? आप देखिए कि मारा हुआ हरिदास चैतन्य का नाम लेता है, चैतन्य जय जय चैतन्य प्रभु, जय जय चैतन्य प्रभु, और बाहर जीवित होकर बाहर आ गया।
फिर वैश्या भेजी बड़े हरिदास के पास और वैश्या भेजी और कहा कि देख, किसी तरह से उसके मन को डामाडोल करके, अपमानित करके और उसको उसका मान भंग करके आना है। वैश्या गई तो उससे कहा देखो जो भी कुछ बात करनी जब के बात करेंगे, पहले नहीं करेंगे, जप करो, तुम भी जप करो, नाम जप करो, राम श्री राम जय जय राम जय जय कृष्ण जय जय राम जय जय कृष्ण, जप करो, सवा लाख का जप करना है। अब वैश्या भी एक दिन जप किया उसने, फिर चली गई, दूसरे दिन आई, फिर जप किया उसने, फिर चली गई। चार दिन तक जब जप किया तो उसने कहा कि मैं भी किस गलत काम में लगी हुई थी, मैं इनके कहने में आ गई। वैश्या भी प्रभु के शिष्य बन गई। ईश्वर प्रेम का आनंद ऐसा होता है। ये ऐसा ही एक प्रसंग है कादर मल्लिक और दादर खान का। कादर मल्लिक रूप गोस्वामी बने, ये यवन थे, वहाँ से रूप गोस्वामी बने। दादर खान जीव गोस्वामी बने, चाचा चाचा भतीजे थे, गौड़ी संप्रदाय के भक्त थे। इन्होंने बृहत भगवतामृत और लघु अमृता, मतलब जो बड़े ने हैं बड़े हैं उन्होंने वो लिखा और छोटे ने ये लिखा। जीव गोस्वामी का और मीरा का मिलन हुआ। तो जब मिलन हुआ तो उन्होंने कहा कि भाई ऐसा है, मीरा आई हैं तो ठीक है, मीरा से हम बातचीत करेंगे, पर मीरा और हमारे बीच में एक कपड़े का पर्दा लगा दो। क्यों? हम नारियों को नहीं देखते। अरे नारियों को नहीं देखते? तो मीरा बोली कि ये कौन आ गया, बिहारी जी का नया पट्टीदार कौन आ गया जो अपने आप को पुरुष कह रहा है? पुरुष तो एक ही है, कृष्ण, और कोई नहीं है, बाकी सब राधा हैं, बाकी सब महिलाएं हैं, सब आत्माएं महिलाएं हैं, नारी भाव है सबके अंदर। मेरे अंदर भी नारी भाव है, उनके अंदर भी नारी भाव होना चाहिए। ये पट्टीदार नया कौन आ गया? जैसे ही उन्होंने सुना, वो बीच का पर्दा हट गया, शिष्य बन गए। शिष्य तो थे ही चैतन्य महाप्रभु के, परंतु उन्होंने कहा आप मेरा मार्गदर्शन कीजिए। मार्गदर्शन किया मीरा ने। अमरीश ऋषि की कथा आती है। वशिष्ठ के मार्गदर्शन में अश्वमेध यज्ञ संपन्न हो रहा था। घोड़े के पीछे भक्त मंडली चली। उस जमाने में उन्होंने कहा हमको रक्तपात नहीं चाहिए, हमें चाहिए कि अश्वमेध को कोई हमारे विजयी होना है, मान लीजिए हमको कोई मानता है तो हमारी भक्ति की भक्ति को मान ले, हमारी कीर्तन को कीर्तन को मान ले, हमें रक्तपात नहीं चाहिए। अंगिरा वशिष्ठ भी व्रत बंधन में, सब लोग व्रत बंधन में। अब ऐसे में दानवों ने कृत्या का प्रयोग किया। तो अम्बरीश की भक्ति इतनी अपार थी। सबसे बड़ी आपदा क्या है? प्रभु के नाम को भूल जाना। और प्रभु के नाम को हम न भूलें तो हमारी रक्षा भगवान करता है। तो कृत्या आई और दानवों ने कृत्या जो भेजी उसको विष्णु के चक्र ने नष्ट कर दिया। एक चमकदार आई आलोक के रूप में और नष्ट करने के लिए आई, वैसे ही सुदर्शन चक्र चला, उसे नष्ट कर दिया। एकादशी का व्रत था, दिन भर उपवास, मात्र जल, नाम जप, रात्रि जागरण, संकीर्तन ये किया जाता है एकादशी। आज की एकादशी में तो न जाने क्या क्या खाया जाता है और न जाने कितनी बार खाया जाता है फलाहार के नाम पे, सुबह से शाम तक खाते हैं लोग बाग। एकादशी का मतलब होता है दस हमारी इंद्रियां और एक हमारा मन, इन ग्यारह को हम शांत रखें। तो प्रसाद ग्रहण करने की जब बात आई तो दुर्वासा ऋषि जो थे एकादशी व्रत में थे। दुर्वासा ऋषि ने कहा कि हमें प्रसाद दो, तो बोले द्वादशी लगने के पूर्व प्रसाद ले लें, आप कल सुबह आ जाएं, प्रातःकाल आ जाएं।
अब अगले दिन का सुबह हो गया, सवेरे हो गया, द्वादशी चालू हो गई। तो ऐसे में अब दुर्वासा ऋषि तो वैसे क्रोधित थे और टाइम के भी पाबंद नहीं थे, टाइम मैनेजमेंट उनको आता नहीं था, तो वो देर से आए। इतनी देर में अम्बरीश ने भगवान को प्रसाद, भगवान की भक्ति जहाँ होती है वहाँ भगवान को दे दे करके लेना पड़ता है। भगवान को प्रसाद दिया, थोड़ा सा ले लिया। उन्होंने कहा कि तूने पहले क्यों ले लिया, बस नाराज हो गए, तूने मेरे से मेरे से पहले क्यों ले लिया। एक भैरव छोड़ दिया। अब भैरव छोड़ दिया, परंतु पीछे उस भैरव के पीछे सुदर्शन चक्र लग गया। और सुदर्शन चक्र जब लगा तो त्रिलोकों की सैर करा करके आगे आगे भैरव, उसके साथ दुर्वासा और पीछे सुदर्शन चक्र। ब्रह्मा के पास गया, उन्होंने कहा, ब्रह्मा जी ने कहा हम नहीं कर सकते, हम नहीं बचा सकते दुर्वासा ऋषि, आप शिव जी के पास जाइए। शिव जी ने कहा हम ही नहीं बचा सकते, विष्णु के पास जाइए। विष्णु ने कहा भक्त के पास जाइए। क्षमा मांगी। हम यदि वास्तव में भक्ति अपने मन में विकसित कर लें तो ये भक्ति कपट के बिना होनी चाहिए, छल के बिना होनी चाहिए। हम भगवान के हैं और भगवान हमारे हैं। Shantikunj में संकीर्तन की परंपरा है, गुरुदेव की लीला का गान होता रहता है, गुरुदेव के अमृतवाणी का गान होता है। वंदनीय माता जी के स्वरों में यहाँ पे भक्ति गीत गाए जाते हैं, सवेरे से लेकर शाम तक चलता रहता है क्रम। हम यदि गुण समूहों का गान करना सीख लें तो वास्तव में कपट छोड़कर किए गए गुण समूहों के गान से हमारी भक्ति अपार हो सकती है। हमारी भक्ति हमें न जाने कहाँ से कहाँ ले जा सकती है। यदि हम ये समझ लें कि पड़िबे को फल गुनब है, गुनबे को फल ज्ञान, ज्ञान को फल हरिनाम है, कहे श्रुति संत पुराण, तो वास्तव में नारद भक्ति, अनुमति भक्ति, सारी भक्ति हमें समझ में आ जाएंगी और किसी तरह की हमें परेशानी नहीं होगी। भक्ति यदि हमारे जीवन में आ गई तो ज्ञान अपने आप आता चला जाएगा। भक्ति हृदय में प्रवेश करने के बाद ज्ञान स्वतः आता चला जाता है।